है। Alwar जिले के Bansur के हमीरपुर गांव में खेत में जाते समय छेड़छाड़ करने पर युवतियों ने कुछ युवकों को दौड़ा दौड़ा कर पीटा। इस मामले में एक युवती ने Bansur थाने में रिपोर्ट भी दर्ज कराई है। पुलिस ने मामला दर्ज कर एक युवक को हिरासत में ले लिया है। पुलिस ने बताया कि गांव की तीन चार युवतियां खेत में जा रही थी। रास्ते में कुछ युवकों ने उनके साथ गलत हरकत करने की कोशिश की, जिससे तंग आकर युवतियों ने हाथों में पत्थर लेकर उन पर हमला करना शुरू कर दिया। इस मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल भी हो रहा है, जो कि पुलिस को सौंप दिया गया, जिसके बाद पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और पूरे मामले की गंभीरता से जांच प्रारंभ हो चुकी है। चलिए इसी खबर पर अधिक अपडेट के साथ सहयोगी सुरेश सैनी इस वक्त मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। सुरेश, ये जो वाकया सामने आया है, वीडियो एक वायरल काफी ज्यादा हो रहा था, जिसमें कुछ युवतियां लड़कों पर पत्थर फेंकते हुए और उनके साथ मारपीट करते हुए नजर आ रही है, लेकिन एक नया जो तथ्य है वो इस मामले से जुड़ा हुआ सामने आ रहा है। ये रास्ते में जो लोग होते हैं, लड़कियों को परेशान करते हैं, टीजिंग करते हैं, उनके खिलाफ लड़कियों ने एक बड़ी जो बहादुरी है वो दिखाई है। फिलहाल क्या कहेंगे, इस घटना से जुड़ी क्या जानकारी आपके पास?
जी देखिए, मैं आपको बता दूं, ये Bansur के गांव हमीरपुर का मामला है।
जी।
तो बीती, बीती शाम कुछ मनचले युवकों ने युवतियों के साथ छेड़छाड़ की, जिसमें युवतियों ने साहस दिखाते हुए इन मनचलों की अच्छी पिटाई कर दी।
हम्म।
वहीं बताया, आपको बता दूं कि मामले में युवती ने Bansur के हरसोरा थाने में रिपोर्ट भी दर्ज करवाई है।
जी।
पुलिस ने मामला दर्ज कर एक युवक को हिरासत में भी ले लिया है।
जी।
जी।
चलिए सुरेश, बहुत शुक्रिया तमाम अपडेट के लिए।